कानपूर मों की शोरों का वैक्षिनेशन शुरू कानपूर सहीद आसपास की जिलों में बच्चों ने लिया वैक्षिन का पहला डोज कानपूर में 23 स्थानों पर 15-18 साल आयू वर्क की विलाबारतियों को आज कोरोना वैक्षिन की पहली डोज दी गई उन्हें 5 एमेल को वैक्षिन की डोज लगाई गई पहली डोज लगने के 28 दिन बाद वैक्षिन की दूसरी डोज लगेगी कानपूर सहीद आसपास के सभी जिलों में बच्चों को कोरोना वैक्षिन देने का अभियान चलाया गया जिलादिकारी ने बताया कि आज से 15 से 18 वर्स की आयू के युवाओं को वैक्षिनेशन किया जा रहा है जिसके लिए जन्पत में सहरीता ग्रामीर चेत्रों के 24 वैक्षिनेशन सेंटरों में वैक्षिनेशन किया जा रहा है जनपत के समस्त विद्यालों के प्राचारियों के साथ पूर्व में बैठा कर उनके विद्यालों में पढ़ने वाले 15 से 18 वर्ष की आयू के चात्र चात्रों की सूची बनाने के निर्देश दिये गए ताकि ओन साइट भी वेक्षिनेशन सेंटर बना कर बच्चों का वेक्षिनेशन किया जा सके जनपत कानपूर नगर में अभी जैसे पूरे ब्रदेश में आज प्राणव हो रहा है पंदरा से 18 के जो एज ग्रूप के हमारे जो बच्चे हैं उनके वैक्षिनेशन के लिए जनपत कानपूर नगर में भी 24 सेंटर्स कुले हुए हैं सबसे हम लोग जो हमआरे इस्टैबली सेंटर से साथरिए को सब्सक्राइब के जो अरति पांदरा इतारा से बीच के जो वैक्सिणेशन के लिए जो यह ग्रूप है एस स्टुड़ंगो करें ताकी जो ऑन साइड वेक्सिनेशन हम लोग बौत जल्दी उसके भी तयारी हम लोग कर रहें कि जल्से जल्दी ऐन साइट वेक्सिनेशन में लोग त्लार्म करे及 सखें और अधिك से धिन संखिया में बच्यों को सद्सक्राइब रहेंधी स donít है तो आपका शगून वैं रगों जाए निए तो सिन गजाए कि काफी जिन से दा काफी जिन से एपूंसे लग गई हाँ लगवानी सभी लगवानी चाहिए तो हाँ फोटो भी एचेंडी लिवी पर पैटू लगवानी चाहिए क्योंकि करोना से बचना है तो लगानी पड़ेगा अधिया पहली डोज लगी है कि अधिया कितने साथ की हो 15 अधिया कितने से इंतिजार था वैक्सीन लगने का सब की वैक्सीन आगी थी पिस हमारी नहीं आ रही थी अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें